एक बार फिर मेरे सभी प्यारे साथियों का gostudy यूट्यूब चैनल के ऊपर स्वागत है। तो पहली क्लास की तरह इस क्लास को भी हम बहुत ही ज़बरदस्त बनाने वाले हैं, क्योंकि पहली क्लास के अंदर मैंने आप सभी से वादा किया था कि PROFIT_LOSS की इस क्लास को देखने के बाद अगर आपको लगता है कि PROFIT_LOSS के इन क्वेश्चंस को इससे भी आसान तरीके से सॉल्व किया जा सकता है तो आप मेरे पूरे चैनल को स्किप कर सकते हैं। लेकिन पूरी वीडियो देखने के बाद अगर आपको लगे कि PROFIT_LOSS की क्वेश्चन सॉल्व करने का यही सबसे बेस्ट तरीका है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगली आने वाली वीडियो को डेडिकेशन के साथ देखिएगा। तो अगली वीडियो आपके सामने आ चुकी है और इस वीडियो को भी पहली वीडियो की तरह ज़बरदस्त बनाने वाले हैं। जिस तरीके से हमने पहली वीडियो के अंदर 30 क्वेश्चन को कवर किया था, तो इस क्लास के अंदर भी हम करीब 30 से 35 क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि हर एक क्वेश्चन को और अच्छी तरीके से आपके सामने रिप्रेजेंट कर सकूं, ताकि आपको जो है वो इन क्वेश्चंस को आसान बनाने में और ज़्यादा आसानी हो सके। तो पहले क्वेश्चन के साथ क्लास को स्टार्ट करते हैं और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो। आप सभी लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है इस चैनल को, तो आप लोग सपोर्ट कर सकते हैं अपने इस भाई को। तो चलिए पहला क्वेश्चन रखते हैं आपके सामने। चलिए तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन कहता है कि अनिल ने एक वस्तु को 15% की हानि पर बेचा, यदि उसने इसे चौरासी रुपये अधिक पर बेचा होता तो उसे 13% का लाभ होता। यदि उसे 20% का लाभ प्राप्त करना है तो उसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए। मेरे सभी प्यारे साथियों, जिस तरीके से मैंने पेशेंस के साथ इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ा है, आप भी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ने की एक हैबिट डालो, क्योंकि मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको क्वेश्चन बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ना होगा। एक एक लाइन जो है वो क्वेश्चन को बना देती है और एक एक लाइन क्वेश्चन को पूरा बिगाड़ देती है। तो क्वेश्चन को अच्छी तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा। तो पहला क्वेश्चन, पहली लाइन कहती कि अनिल ने 15% की हानि पर बेचा, मतलब सपोज करिए ये बेस लाइन है, उसने 15% हानि पर जाकर किसी चीज को बेचा, ठीक है। तो ये 15% हानि पर जाकर अगर वो चौरासी रुपए कम कर अधिक पर बेचता ना, तो भाई उसे 13% का लाभ हो जाता। कितना लाभ हो जाता? 13% का। इतनी बात क्लियर है। तो भाई माइनस से हम प्लस में जा रहे हैं, कितना जा रहे हैं? पहले तो माइनस पंद्रह आए थे और फिर हमें प्लस तेरह जाना है, तो करीब कितना जाना पड़ेगा आपको? 28 जाना पड़ेगा, तब आप प्लस तेरह तक पहुंच पाएंगे। तो मतलब कहने का मतलब है 28% का जो डिफरेंस है ना भाई, वही तो आपका चौरासी रुपए दे रखा है। तो अगर आप बात करेंगे एक परसेंट का मान निकालेंगे तो एक परसेंट आपका हो जाएगा तीन, और आप सौ परसेंट निकालेंगे तो सौ परसेंट आपका निकल के आ जाएगा तीन सौ। तो ये आपका क्या निकल के आ गया? ये आपका सीपी निकल के आ गया तीन सौ रुपए। अब सीपी के ऊपर बीस परसेंट लाभ निकालकर आपको बताना है कि इसको कितने रुपए पर बेचा जाएगा। तो सिंपली आप कहेंगे कि अगर कोई तीन सौ रुपए की चीज है और उस पर हमें बीस परसेंट का लाभ करना है तो हम बेचेंगे छह बटा पाँच पर। छह बटा पाँच, क्योंकि एक बटा पाँच होता है बीस परसेंट, तो बीस परसेंट में जब आप एक का इंक्रीमेंट करेंगे तो छह बटा पाँच आपका बिल्कुल हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसे काटेंगे पाँच एकम पाँच, पाँच छक्का तीस, तो आंसर जो आ जाएगा भाई छचरंग छत्तीस, तीन सौ साठ रुपए जो है उसका सेलिंग प्राइस निकल के आ जाएगा आपका। तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन मेरे भाई देखिए क्या कहता है कि दो हजार, सॉरी, बीस हजार रुपए की एक साइकिल को एक फुटकर विक्रेता को छूट के बाद चौदह हजार रुपए की बेची जाती है, तो खुदरा विक्रेता को कितने प्रतिशत की छूट दी गई है। तो सिंपली यार अगर आप कहोगे बीस हजार की कोई चीज थी, आप चौदह हजार रुपए की बेच रहे हैं, मतलब आप उसे छह हजार रुपए छूट दे रहे हैं, तो आप इसका परसेंट निकाल लो। तो परसेंट बीस एक कम बीस, बीस पंचे सौ, तो छह पंचे तीस परसेंट की उसे छूट दी गई है। खुदरा विक्रेता को तीस परसेंट इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं भाई। अगला क्वेश्चन एग्जैक्ट इसी पर बेस्ड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप लोग होमवर्क में करेंगे और मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। अगला क्वेश्चन मेरे भाई देखिए क्या कहता है कि निखिल अपनी पत्नी के लिए हीरे की अंगूठी खरीदता है। हीरे की अंगूठी का अंकित मूल्य बीस हजार रुपए है और उस पर क्रमिक पच्चीस परसेंट और एक्स परसेंट की दो क्रमिक छूट दी जाती है। तो दो क्रमिक छूट मिलने के बाद उसने बारह हजार रुपए का भुगतान किया, तो एक्स का मान बताइए, मतलब आपको ये जो दूसरी छूट दी गई थी उसका मान बताना है कि कितने परसेंट दूसरी छूट दी गई थी। तो हमने माना पहली छूट आपकी दी गई पच्चीस परसेंट, मतलब यानी चार से तीन, पच्चीस परसेंट कितना होता है, पच्चीस परसेंट भाई एक बटा चार होता है, है ना, तो चार से तीन हो गया। और दूसरी छूट हमें नहीं पता भाई कितनी दी गई थी, हमने मान लिया कि x से x आपकी जो है वो छूट दी गई थी। इतनी बात क्लियर है। और तो उसके बाद क्या हुआ, ये आपका क्या है, ये आपका मार्क प्राइस है और ये आपका सेलिंग प्राइस। तो मार्क प्राइस कितना दे रखा, बीस हजार रुपए। हमने माना कि बीस हजार उसका मार्क प्राइस था, लेकिन सेलिंग प्राइस उसके बाद छूट देने के बाद कितना आया, बारह हजार आ गया। तो अब आप क्या करेंगे, अब आपको करना क्या है, इस चार को इसके नीचे ले आओ भाई और इस तीन को इसके नीचे ले आओ। जब इस चार को इसके नीचे ले आओगे, तीन को इसके नीचे ले आओगे, जो जो आपका निकल के आएगा ना भाई प्रॉफिट या लॉस, वो ये एक्स निकल के आएगा। तो आप इसको काट लो, तीन एक कम तीन, तीन चक्कू बारह, ठीक, चार एक कम चार, चार पंचे बीस, तो पाँच से एक, मतलब आप एक की छूट दे रहे हो पाँच के ऊपर, और एक बटा पाँच कितना होता है मेरे सभी प्यारे साथियों, आप सभी को पता होना चाहिए कि एक बटा पाँच बीस परसेंट होता है। कहने का मतलब जो एक्स दूसरी छूट दी थी ना, वो बीस परसेंट की आपने छूट दी थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु को चालीस प्रतिशत और बीस प्रतिशत की दो क्रमिक छूट देने के बाद आप छियालीस सौ बत्तीस रुपए में बेच रहे हैं, तो उसका अंकित मूल्य क्या हो जाइए। मानिए कि आपका अंकित मूल्य ये था और अंकित मूल्य के ऊपर आपने दो छूट दी है चालीस परसेंट। चालीस परसेंट कितना होता है, दो बटे पाँच होता है। जब आप दो बटे पाँच पर छूट देंगे तो आप कितने पर बेचेंगे, आप तीन बटा पाँच पर बेचेंगे। ओके, उसके बाद बीस परसेंट की छूट का मतलब होता है एक बटा एक बटा पाँच होता है तो आप कितने पर बेचेंगे, चार बटा पाँच पर बेचेंगे। और बेचने पर आप कितने का बेच रहे हैं, ये छूट देने के बाद दोनों आप छियालीस सौ बत्तीस रुपए का बेच रहे हैं, ये दोनों छूट देने के बाद मार्क प्राइस के ऊपर। अब इसको काट लो भाई, अगर आप काटोगे तो तीन से काटोगे तो तीन एकम तीन, तिपच पंद्रह, ठीक है, तीन चक्कू बारह, फिर तीन चक्कू बारह। अब चार से काटेंगे तो चार चक चार तीन बारह, ठीक है, और उसके बाद बारह तीन चार वट बत्तीस और चार छंग चौबीस, पचम पच्चीस से इसको जब आप गुणा कर दोगे तो मार्क प्राइस जो आपका निकल के आएगा वो कितना निकलेगा आएगा three eight six into twenty five. जब इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, कैरी आया पंद्रह, पच्चीस अठे दो सौ, दो सौ पंद्रह आ जाएगा, कैरी आया इक्कीस, पच्चीस तीन पचहत्तर और पचहत्तर और इक्कीस कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। तो आंसर जो आपका मार्क प्राइस निकल के आएगा वो छियानवे पचास, इसका बिल्कुल सही जवाब निकल के आएगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन मेरे भाई कहता है कि विनय एक वस्तु को 20% के लाभ पर बेचता है, यदि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य दोनों 20 रुपए कम हो जाते हैं तो लाभ प्रतिशत 40% हो जाता है, तो प्रारंभिक क्रय मूल्य क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन को करने का तरीका मैं आपको दो तीन बार सिखा चुका हूं। जो इसका पहला पार्ट हुआ था उसके अंदर भी इस टाइप का एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए करवाया था, तो उस टाइप का दोबारा क्वेश्चन देख लो, क्योंकि जब एक टाइप के आप दो से तीन बार क्वेश्चन कर लोगे तो आपके माइंड में वो क्वेश्चन बिल्कुल बैठ जाएगा। उस टाइप का जब अगली बार क्वेश्चन आएगा तो आपका माइंड कहेगा हाँ इस टाइप का मैंने क्वेश्चन किया था, ये क्वेश्चन इस तरीके से होगा। ओके, तो पहली लाइन पढ़िए, विनय को 20% का लाभ होता है, मतलब आपका पांच से जो है वो छह। अगर ये आपका सीपी है और ये आपका क्या है एसपी है। उसने बोला है कि क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में जो है वो बीस रुपए की क्या हो जाती, कमी कर दी जाती। तो भाई बीस रुपए की कमी यहाँ पर भी कर दो और बीस रुपए की कमी आप यहाँ पर भी कर दो। अब बीस रुपए की कमी करने के बाद ना विनय को लाभ कितने का हो रहा है, लाभ हो रहा है चालीस परसेंट। चालीस परसेंट कितना होता है, दो बटे पांच होता है, मतलब वो पांच से सात का लाभ कमा रहा है। अब मैंने आप सभी को बताया है कि क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, सात पंजे पैंतीस, छह पंचे तीस, पैंतीस और तीस का डिफरेंस आपका पांच रेशियो आ गया। अब यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे और मैंने आप सभी को बताया कि अगर जो निशान जो हैं वो आपके प्लस माइनस हो तो जुड़ जाते हैं मल्टीप्लिकेशन, अगर सेम साइन हो तो वो हमेशा माइनस होते हैं। तो अगर हम इसको सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस, बीस पंचे सौ, तो उसका डिफरेंस आपका कितना आ जाएगा, डिफरेंस आपका चालीस आ जाएगा और एक रेशियो का मान जो हो जाएगा वो आपका आठ आ जाएगा। हमसे क्या पूछा गया, हमसे पूछा गया प्रारंभिक क्रय मूल्य। तो प्रारंभिक क्रय मूल्य मेरे भाई यही तो था, ये वाला है ना, तो अटपन चालीस प्रारंभिक क्रय मूल्य जो है वो आपका चालीस रुपए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि पारस अपना माल 960 रुपए में 33% के लाभ पर बेचता है। 20% का लाभ अर्जित करने के लिए उसे अपना माल किस मूल्य पर बेचना चाहिए। अब देखिए आप 33% का आपको रेशियो पता है कितना होता है, एक बटे तीन होता है। कहने का मतलब है पारस जो है वो तीन रुपए की चीज जो है वो चार रुपए में बेच रहा था, ठीक है, और चार रेशियो के बराबर आपका कितना दे रखा है, 960 रुपए दे रखा है। इतनी बात क्लियर है। अगर आप एक रेशियो का मान निकालेंगे तो चार दूनी आठ और आपका चार चौकू सोलह, दो सौ चालीस रुपए। तो तीन रेशियो मतलब जो उसका सीपी था, ये तो आपका सीपी था और ये आपका क्या था, एसपी था। तो ये अपना माल इसने 960 रुपए में इस लाभ पर बेचा है ना, तो उसका सीपी कितना निकल आएगा, आप तीन रेशियो से गुणा कर दोगे, चौबीस तीन बहत्तर। कहने का मतलब है उसका सीपी जो निकल के आया उसका 720 निकल के आया, और उसका सेलिंग प्राइस कितना था, सेलिंग प्राइस उसका 960 रुपए था। अब आपको 20% लाभ अर्जित करने के लिए आपको विक्रय मूल्य बताना है, तो आप 720 के ऊपर आप जो है वो 20% का लाभ मतलब आप करेंगे छः बटा पाँच, जैसा कि पिछले क्वेश्चन में आपने करा था, ठीक है। अब आप पाँच से काट लो इसको, पाँच एक कम पाँच, पाँच एक कम पाँच बचा दो, पाँच चकू बीस बचा दो, पाँच चकू बीस। अब आप 144 का जब 6 से गुणा करोगे तो छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस, दो छब्बीस और छः कम छः दो आठ, तो राइट आंसर आठ सौ चौंसठ इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखो मेरे भाई क्या कहता है कि 10% और 20% की एकल समतुल्य छूट ज्ञात करिए। तो आप सभी को बोला है कि 10% की छूट माइनस दस, बीस परसेंट की छूट माइनस बीस। जब आप प्लस माइनस का गुणा करेंगे तो सॉरी माइनस माइनस का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, तो 10 इंटू आपका 20 हो जाएगा और अपॉन आपका हो जाएगा 100। तो माइनस माइनस आपका जो हो जाएगा माइनस का 30 हो जाएगा और प्लस का यहाँ पर कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा। आगे इसे सॉल्व करेंगे तो आपका जो छूट आएगी वो कितनी आएगी, 28% आ जाएगी। 28% इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि बी ऑप्शन के अंदर दिख रहा है। अब ये जो आपने छूट देखी ना भाई, इसको आप डायरेक्ट करना सीखो। कैसे भाई, अगर माइनस है माइनस है तो माइनस माइनस तो आपका हो जाएगा माइनस का 30। जब आप 20 का 10 से गुणा करेंगे तो आपका 200 हो जाएगा और 200 के नीचे तो 100 लगा होता है, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, तो प्लस का आपका आ जाएगा 2। आप अपने माइंड में कैलकुलेट करेंगे कि माइनस का 30 है प्लस का 2 है तो आपका माइनस का कितना आ जाएगा, आपका 28 आ जाएगा। तो ये जो प्रोसेस मैंने आपको करके दिखाया ये आपको करना ना पड़े कभी, तभी जो है वो आप जो है वो अच्छी तरीके से क्वेश्चंस को कर रहे हैं। यही तरीका होता है, ये मैं आपको सिखाता हूँ, लेकिन एग्जाम हॉल में ये किया जाता है, कभी ये नहीं किया जाता है। ओके, चलो।
अगला क्वेश्चन देखो, पिछले क्वेश्चन पर बेस्ड ये क्वेश्चन अगला क्वेश्चन आ गया है और यही एक तरीका है क्वेश्चन को मॉडरेट करने का। पिछला क्वेश्चन अगर आप देखेंगे तो पिछले क्वेश्चन के अंदर क्या किया गया है, सिर्फ एक लाइन में क्वेश्चन दिया गया है। ये क्वेश्चन CHSL का है लेकिन ये क्वेश्चन आपका CGL का है। मैंने आपको हमेशा बताया है कि क्वेश्चन को मॉडरेट करने का सिर्फ यही तरीका कि उसके अंदर क्वेश्चन को सिर्फ कुछ पार्ट्स को इंक्लूड करके क्वेश्चन को बड़ा कर दिया जाता है, टाइप्स को इंक्लूड करके क्वेश्चन को थोड़ा डिफिकल्ट और मॉडरेट बना दिया जाता है। अदरवाइज अगर आपको ये वाले पार्ट का मेथड पता है तो आप यहां तक क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे और दूसरा वाला पार्ट आपको पता है तो क्वेश्चन को कंप्राइज करके क्वेश्चन को पूरा सॉल्व कर लेंगे। तो क्वेश्चन कभी डिफिकल्ट होता ही नहीं है, क्वेश्चन को डिफिकल्ट बनाया जाता है, लेकिन आपको अगर अच्छी तरीके से पता है कि क्वेश्चन को इजी कैसे बनाना है तो दोनों पार्ट का मेथड आपको पता होना चाहिए, क्वेश्चन इजी बन जाएगा। तो इस क्वेश्चन को देखिए कैसे इजी बनाएंगे। क्वेश्चन एग्जाम हॉल में सॉल्व कैसे किया जाता है। एक विक्रम जो है एक पुस्तक का अंकित मूल्य दस पर, बीस परसेंट और दस परसेंट की दो क्रमिक छूट देता है। आपने यहीं पर माइंड निकाल लिया कि बीस परसेंट और दस परसेंट की छूट का मतलब है कि भाई छूट हो गई अट्ठाईस परसेंट। इतनी बात क्लियर है, आपने कुछ सॉल्व नहीं किया, जो कि दो सौ बावन रुपए की एकल छूट के बराबर है। आपने कहा अच्छा मतलब अट्ठाईस परसेंट के बराबर जो ये दे रखा है ना भाई, वो कितना दे रखा है, वो आपका दो सौ बावन रुपए दे रखा है। इतनी बात क्लियर है। अब आप यहां से काट लेंगे, क्या काट लेंगे, आप काटेंगे सात चक्कू अट्ठाईस, सात चक्कू अट्ठाईस और सात त्री इक्कीस, सात त्री इक्कीस और आपका हो गया सात छंग बयालीस, और एक परसेंट का मान कितना हो जाएगा, चार नौया छत्तीस। इतनी बात क्लियर है। तो सौ परसेंट का मान कितना हो जाएगा, आप सौ परसेंट का मान डायरेक्टली कह देंगे नौ सौ रुपये हो जाएगा। इतनी बात आपको क्लियर हो गई। सौ परसेंट का मान कितना हो गया, नौ सौ रुपये। और ये नौ सौ रुपये क्या है मेरे सभी प्यारे साथियों, क्योंकि आपने छूट निकाली है तो ये आपका क्या निकल के आया, मार्क प्राइस निकल के आया। क्योंकि किसी चीज पर जब आप मार्क प्राइस के ऊपर पिछले क्वेश्चन के अंदर रेशियो में मैंने आपको छूट दी थी, तो जब आपने इसको सॉल्व किया था तो आपका मार्क प्राइस निकल के आया था ना, तो वही मार्क प्राइस मैंने नौ सौ रुपये निकाला है। अब इतनी बात क्लियर हो गई कि आपने क्या निकाल लिया है, आपने मार्क प्राइस नौ सौ रुपये निकाल लिया है। क्लियर है। अब देखो, अब जब आप नौ सौ रुपये मार्क प्राइस है और दो सौ बावन रुपये आप छूट देंगे, नौ सौ में से जब दो सौ बावन रुपये माइनस करेंगे तो आपका छह सौ अड़तालीस रुपये क्या हो जाएगा भाई, ये आपका सेलिंग प्राइस हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आप छह सौ रुपये क्रय मूल्य है और आप छह सौ अड़तालीस रुपये की कोई चीज़ बेच रहे हैं तो आपने प्रॉफिट कितना कमाया, अड़तालीस रुपये का। तो इस तरीके से एग्जाम हॉल के अंदर क्वेश्चन किया जाता है। अदरवाइज आप जो है वो क्वेश्चन अगर स्टेप वाइज सॉल्व करते रहेंगे तो आप क्वेश्चन को मैं कहता हूं कि एक मिनट या दो मिनट में भी नहीं सॉल्व कर पाएंगे। यही सबसे बेस्ट तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। कुछ चीज़ें आपको जो है वो अपने माइंड में ही कैलकुलेट करनी पड़ेंगी, तभी आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे पेपर हॉल में। अदरवाइज क्वेश्चन जो है वो आपका क्वेश्चन पेपर जो है वो मैथ के सेक्शन को आप पंद्रह से बीस मिनट में खत्म नहीं कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है।
अगला क्वेश्चन कहता है कि एक व्यक्ति चार हजार रुपए प्रति चश्मे की दर से तीन चश्मे खरीदता है। वह पहला चश्मा तीस प्रतिशत के लाभ पर बेचता है और दूसरा चश्मा दस प्रतिशत की हानि पर बेचता है। तो तीसरा चश्मा दस प्रतिशत की हानि पर बेचता है तो पूरे लेन देन में अर्जित लाभ का कुल कितना प्रतिशत है? तो सिंपली अगर मैं बात कहूं कि प्रत्येक चश्मा चार हजार रुपए का खरीद रहा है, मतलब तीनों चश्मे का जो कॉस्ट प्राइस है ना मेरे भाई, वो बिल्कुल सेम है। तो पहला चश्मा उसने तीस प्रतिशत लाभ पर बेचा, मतलब दस से तेरह पर बेचा। दूसरा चश्मा उसने दस परसेंट हानि पर बेचा, मतलब दस से नौ पर बेच दिया। इतनी बात क्लियर है। और तीसरा चश्मा भी उसने जो है वो आपके दस परसेंट हानि पर बेचा, दस से नौ पर बेच दिया। अब यहाँ पर देखिए तीनों का कॉस्ट प्राइस सेम है ना, बिल्कुल भाई रेशो के अंदर तीनों का कॉस्ट प्राइस सेम है, तो हमें चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये तीनों चीजें अलग अलग हुई हैं तो हम यहाँ पर सक्सेसिव नहीं लगा सकते हैं। अब हम इन तीनों को जोड़ लेंगे तो दस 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 आपका कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और ये कितना निकलेगा, तेरह नौ तेरह नौ कितना हो जाएगा, बाईस नौ इकतीस, ठीक है। तो तीस के ऊपर जो है आपका कितने, सॉरी तीस के ऊपर प्रॉफिट आपका कितने का हो रहा है, एक का हो रहा है इंटू हंड्रेड। तो आपका ये जो निकल के आएगा भाई, ये आपका दस बटे तीन निकल के आएगा, और दस बटे तीन कितना होता है आपका तीन पॉइंट तैंतीस होता है। तीन पॉइंट तैंतीस परसेंट आपका जो है वो सही जवाब निकल के आएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन मेरे भाई देखिए क्या कहता है कि एक दुकानदार एक टेबल को 20 प्रतिशत की छूट पर बेचता है और 30 प्रतिशत का लाभ अर्जित करता है। यदि वह उसी टेबल को 10 प्रतिशत छूट पर बेचता है तो उसका नया लाभ या हानि कितने प्रतिशत होगा। इस क्वेश्चन को करने के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स आपको जाना पड़ेगा, लेकिन इस क्वेश्चन को भी मैं आसान बना दूंगा। क्यों बना दूंगा? पहला स्टेप कहता है कि अगर आप 20 प्रतिशत की छूट दे रहे हैं लेकिन फिर भी आप 30 परसेंट का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, मतलब एक ही प्रोडक्ट के ऊपर दो केसेस नजर आ रहे हैं। पहला आप छूट दे रहे हैं, छूट देने के बाद भी आप क्या कमा रहे हैं, प्रॉफिट कमा रहे हैं। मतलब कहने का मतलब है कि एक ही चीज पर दो चीज हो रही हैं। तो ऐसे क्वेश्चन को आप क्या करेंगे, हमेशा ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आप पांच परसेंट की, बीस परसेंट की छूट दो, पांच से चार, ओके, और उसी चीज के ऊपर तीस परसेंट का आप लाभ कमा रहे हैं। कैसे कमा रहे हैं, अब आप देखिए कैसे कमा रहे हैं। कहने का मतलब है कि छूट दे रहे हैं तो ये आपका मार्क प्राइस है और ये आपका सेलिंग प्राइस है। प्रॉफिट ले रहे हैं तो आपका ये कॉस्ट प्राइस है और ये आपका क्या है, सेलिंग प्राइस है। तो यहाँ पर आप एक ही चीज के ऊपर पूरा केस कर रहे हैं, तो मतलब आपको जो है वो सेलिंग प्राइस इसका बराबर करने पड़ेगा, इसको तेरह से गुणा करने पड़ेगा और इसको चार से गुणा करने पड़ेगा, ठीक है, सॉरी चौदह नहीं चार से गुणा करना पड़ेगा, ओके। तो ये कितना हो जाएगा, तेरह चौकू बावन, तेरह चौकू बावन सेलिंग प्राइस बराबर हो गया, तो तेरह पंजे पैंसठ मार्क प्राइस कितना हो गया, सिक्सटी फाइव हो गया, और कॉस्ट प्राइस कितना हो गया, चालीस हो गया। पहला स्टेप क्लियर हो गया।
अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि आपका कॉस्ट प्राइस और आपका जो है वो मार्क प्राइस कितना हो गया भाई, ये आपका हो गया 40 और ये हो गया आपका पैंसठ। ऐसा मैंने कैसे किया, मार्क प्राइस को इधर क्यों रखा, वो रखने का केस अभी आपको पता चल जाएगा, क्योंकि आगे हमें इस पर 10% की छूट देनी है। ऑलवेज मैंने आपको एक चीज सिखाई है कि सक्सेसिव के अंदर क्या होता है। सक्सेसिव के अंदर होता है अगर यहाँ पर सेलिंग प्राइस है और यहाँ पर आपका मार्क प्राइस है तो यहाँ पर जो क्रॉस में आएगा वो मार्क प्राइस ही आएगा। इसलिए मैंने यहाँ पर मार्क प्राइस को इस तरफ रखा था, कॉस्ट प्राइस को इस तरफ रखा था। ओके, तो अब आप अगर 10% छूट देंगे तो 10% छूट देने का मतलब आप 10 से क्या कर रहे हैं, आप 10 से 9 पर जा रहे हैं। तो ये आपका क्या है, ये आपका मार्क प्राइस है और ये आपका सेलिंग प्राइस है। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर आप सक्सेसिव लगा सकते हैं, ये कितना हो जाएगा, ये आपका 400 हो जाएगा, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा आपका नौ पचे पैंतालीस, कैरी आया चार, नौ छक चौवन और चौवन चार कितना हो जाएगा आपका अट्ठावन हो जाएगा। तो 400 के ऊपर आप कितना प्रॉफिट ले रहे हैं, 400 के आप ऊपर आप एक सौ पचासी रुपए का प्रॉफिट ले रहे हैं, 185 का प्रॉफिट ले रहे हैं। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो जीरो से जीरो कर लेंगे, आप चार से काट लीजिए, आपका हो जाएगा चार चौकू सोलह, कैरी आया दो, चार छंग चौबीस, ठीक है, बचा आपका एक, चार दूनी आठ, ठीक है, और आपका बचा दो, तो चार पंचे बीस, छियालीस पॉइंट पच्चीस आपका परसेंट जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका कहाँ पर दिख रहा है, आपका सी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। तो ये तरीका है क्वेश्चन को सॉल्व करने का। थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बन गया क्वेश्चन, लेकिन भाई दो स्टेप के अंदर क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। मैं यहाँ पर आपको मार्क प्राइस भी लगा रहा हूँ, सेलिंग प्राइस भी लगा रहा हूँ, बता भी रहा हूँ ये चीज़ कैसे होगी, तो थोड़ा टाइम लग रहा है। लेकिन जब आप इसको सीधे सीधे सॉल्व करें ना, आपके माइंड में होगा कि ये सेलिंग प्राइस है, ये मार्क प्राइस है, इसको बराबर करना है, इसको ये करना है, तब भाई ये सारी चीज़ें नहीं लिखी जाती हैं, ये सब चीज़ें माइंड में होती हैं। ओके, चलो, जब आप मेरे साथ रेगुलर प्रैक्टिस करोगे ना भाई, तो आप जो है इन चीज़ों को लिखना छोड़ दोगे। जो ये छोटी-छोटी चीज़ें लिखता हूँ ना, सिर्फ आप रेशो लिखोगे तब, जब आप रेगुलर प्रैक्टिस करोगे तो सिर्फ रेशो लिखोगे, अदरवाइज और कुछ नहीं लिखोगे। आपकी आदत पड़ जाएगी, आपकी हैबिट पड़ जाएगी, आप कभी जो है वो मार्क प्राइस सेलिंग प्राइस को लिखोगे ही नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है, और ये सब डिपेंड करता है भाई आपकी प्रैक्टिस और हैबिट पर, कितनी आप प्रैक्टिस करते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक व्यापारी तीन हजार रुपए की दर से दो वस्तुएं खरीदता है, बेचते समय उसे दस प्रतिशत का लाभ और दूसरी पर बीस प्रतिशत की हानि होती है, तो उसका कुल हानि प्रतिशत कितना हो जाएगा। देखिए यहाँ पर बात हो रही है खरीदते समय एक व्यापारी तीन हजार रुपए की दर से दो वस्तुएं खरीदता, मतलब यहाँ पर भी आपका जो है वो कॉस्ट प्राइस सेम रहेगा। बिल्कुल सेकंड इससे जो पहले क्वेश्चन करा था एग्जैक्ट उसकी तरह क्वेश्चन है। तो पहली चीज पर आपका दस प्रतिशत क्या हो गया भाई, दस प्रतिशत का लाभ हो गया, दूसरी चीज पर दस बीस प्रतिशत की हानि हो गई, मतलब पांच से चार।
तो यहाँ पर भी आपका जो है वो अब आपका क्या बराबर होना चाहिए, आपका जो है वो कॉस्ट प्राइस बराबर होना चाहिए। कहने का मतलब है आप इसको दो से गुणा कर दोगे तो ये दस बन जाएगा और इसको दो से गुणा करोगे तो आठ बन जाएगा। अब आप इसको जोड़ लो। अब आप कर रहे हो मार्क प्राइस सेलिंग प्राइस नहीं रख रहे हो और आप डायरेक्टली कहोगे दस दस ये आपका हो जाएगा बीस और ये चार दूनी आठ और ग्यारह आठ कितना हो जाएगा आपका हो जाएगा उन्नीस। तो बीस के ऊपर आप कितने परसेंट की हानि कर रहे हो भाई, बीस के ऊपर आप एक की हानि कर रहे हो इंटू हंड्रेड। बीस एकम बीस, बीस पंचे सौ, पाँच एकम पाँच। तो आपका जो आंसर निकल के आएगा वो पाँच परसेंट निकल के आएगा। जो हानि आप खा रहे हैं वो कितने की खा रहे हैं, आप पाँच परसेंट की खा रहे हैं। क्लियर हो गया। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन करने लगेंगे। जैसे क्वेश्चन के अंदर पहले वाले सिखाया मैं मॉक प्राइस सेलिंग प्राइस सब लगा रहा था, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं लगाना पड़ा, सिर्फ आपने बराबर किया है। क्लियर है। बढ़े अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अब आपको सीटी की आवाज़ सुनाई देगी तो आप उस चीज़ को इग्नोर करेंगे क्योंकि मैं सामने खाना बन रहा है मेरे सामने, ठीक है। तो सीटी की आवाज़ को आप लोग इग्नोर करेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक घड़ी का विक्रय मूल्य एक हज़ार छप्पन रुपये है, लाभ लाभ प्रतिशत जो है वो दस प्रतिशत है। यदि विक्रय मूल्य आठ सौ रुपये हो तो हानि प्रतिशत क्या होगा। अब यहाँ पर देखिए आपका विक्रय मूल्य कितना है भाई, एक हज़ार छप्पन रुपये है और लाभ प्रतिशत उस पर कितना हो रहा है दस परसेंट का, मतलब कहने का मतलब है दस से ग्यारह, और ये आपका क्या है विक्रय मूल्य, मतलब ग्यारह रेशो के बराबर आपका जो है दे रखा है एक हजार कितना छप्पन। इतनी बात क्लियर है। तो आप एक रेशो का मान निकाल लेंगे। एक रेशो का मान मतलब है ग्यारह नवैया निन्यानवे, ग्यारह छक्का छाछठ, और जब आप दस रेशो का मान निकालेंगे तो यहाँ पर कह देंगे कि इसका जो सीपी हो जाएगा वो कितना हो जाएगा आपका नौ सौ साठ हो जाएगा। और सेलिंग प्राइस इसका कितना दे रखा था, एक हजार छप्पन रुपए दे रखा था। चलिए आपके पास सीपी निकल आया। अब अगर मैं बात करूं विक्रय मूल्य अगर आठ सौ रुपये हो तो हानि प्रतिशत कितना होगा। अब बताइए अगर आपकी कोई चीज़ नौ सौ साठ रुपये की है, ठीक है, आप बेच रहे हैं कितने का, आठ सौ रुपये का, सॉरी आठ सौ रुपये का बेच रहे हैं, तो आप कितने का लॉस खा रहे हैं। आप कहेंगे सर मैं एक सौ साठ रुपये का लॉस खा रहा हूँ इंटू हंड्रेड। इतनी बात क्लियर है। अब आप इसे काट लो, जीरो से जीरो काट लो, सोलह एकम सोलह, सोलह छक्का छियानवे, तो एक बटा छः कितना होता है, एक बटा छः आप सभी को पता कितना होता है, सोलह पॉइंट छाछठ होता है, हम सड़सठ कह सकते हैं। ओके, तो एक बटा छः आपका जो है वो सिक्सटीन पॉइंट सिक्सटी सेवन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए तो अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य का 150 प्रतिशत है, यदि 20 प्रतिशत की छूट दी जाती है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आपको रेशियो निकालना पड़ेगा मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का। तो इसमें जो, जो जैसा कहा गया है कि मार्क प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस का 150 परसेंट है। कितना है भाई, 150 परसेंट है, तो हमने परसेंट के लिए जीरो सौ लगा दिया। अब अगर हम इनके रेशियो की बात करें तो रेशियो हमारा कितना आ जाएगा, तीन बटे दो आ जाएगा। कहने का मतलब है आपका कॉस्ट प्राइस और आपका जो है वो मार्क प्राइस का रेशियो जो आ गया वो आ गया आपका दो से तीन।
ठीक है। और इसके ऊपर जो है वो 20% की छूट दी जा रही है, तो छूट का मतलब है आपका 5 से 4, ये भी तो आपका मार्क प्राइस ही है। तो मैंने मार्क प्राइस को इधर क्यों रखा था, ताकि क्रॉस मल्टीप्लाई में यहाँ पर मार्क प्राइस आ सके, और ये आपका सेलिंग प्राइस आ गया। अब भाई इसको सक्सेसिव लगा लो, पाँच दूनी दस हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, तीन चक्कू बारह। अब अगर आपका सीपी 10 है और सेलिंग प्राइस 12 है तो प्रॉफिट निकाल सकते हैं, बोलेंगे हाँ भाई 10 के ऊपर 2 का आपने प्रॉफिट दे दिया इंटू हंड्रेड, तो एक बटा पाँच बराबर कितना होता है, एक बटा पाँच बराबर बीस परसेंट होता है। आसानी से आपने कर लिया। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि यदि 60 कुर्सियों को चौबीस पाँच सौ साठ रुपए में खरीदा जाता है तो 20% लाभ अर्जित करने के लिए कितनी कुर्सियों को चौबीस पाँच सौ साठ रुपए में बेचा जाना चाहिए। अब देखिए अगर मैं बात करूं आपका टोटल प्राइस जो दे रखा है ना 24 कुर्सियों का, वो चौबीस पाँच सौ साठ दे रखा है, ओके। अगर मैं इसके नीचे, सॉरी 60 कुर्सियों का, अगर मैं इसके नीचे 60 का डिवाइड कर दूं तो एक कुर्सी का प्राइस निकल के आ गया। कहने का मतलब जब मैंने चौबीस पाँच सौ साठ में 60 का डिवाइड कर दिया तो ये एक कुर्सी का प्राइस है भाई। अब, अब हम इसे जो है वो पूरा अमाउंट नहीं कहेंगे, अब हम इसे कहेंगे कि एक कुर्सी का प्राइस है। अब इसी एक कुर्सी के अंदर जो है वो 20% का प्रॉफिट ले आते हैं। 20% का प्रॉफिट का मतलब छह बटा पाँच। अब हम क्या कहेंगे कि ये जो एक कुर्सी का जो प्राइस है ना 20% बढ़ के प्राइस है ये, ठीक है। अब ये एक कुर्सी का 20% बढ़ के है तो अगर मैं इसके नीचे डिवाइड कर दूं तो आपका जो है वो नंबर ऑफ कुर्सी निकल आएगा कि 20% बढ़ने के बाद कितनी कुर्सियां हम चौबीस पाँच सौ साठ में खरीद सकते हैं। इतनी बात क्लियर है? तो यहां से आपका नंबर ऑफ कुर्सियां निकल आएंगी, तो कर जाएंगी भाई, बिल्कुल निकल आएंगी। तो हमने क्या किया, चौबीस पाँच सौ साठ से चौबीस पाँच सौ साठ को काट दिया, छः एक कम छः, छः दहम साठ, तो दस पंजे पचास ऊपर चला जाएगा। तो राइट आंसर जो आएगा आपका पचास कुर्सियां। तो पचास कुर्सियां जो है आप जो है वो बेच सकते हैं। राइट आंसर आपका ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। बहुत सारे बच्चे अलग अलग तरीका करते होंगे, पहले गुणा भाग करते होंगे। मैं कहता हूँ भाई गुणा भाग कम किया करो, थॉट प्रोसेस ज्यादा लगाया करो कि काटना पड़े। काटने पे जब आप इसे पहले ही सॉल्व कर लोगे तो काटने में दिक्कतें आएंगी, लेकिन हमने कुछ भी देखिए सॉल्व किया था नहीं, हम करते गए ऑपरेशंस, उसके बाद हमने आसानी से काट लिया। अगर मैं इसको इन सभी चीज़ों को सॉल्व कर लेता उसके बाद काटता तो भाई मुझे दिक्कत होती ना। तो स्मार्ट अप्रोच इसी को कहते हैं भाई, स्मार्ट अप्रोच कुछ और नहीं होती है, ठीक है। आपको कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा आती है, आपने कैलकुलेशन कर ली उसके बाद काट रहे हो, भाई टाइम वेस्ट है ना। और स्मार्ट अप्रोच वाला बच्चा इनको ऐसे से काट के निकल जाएगा। तो ये चीज़ें सीखनी होती हैं प्रैक्टिस के दौरान, अदरवाइज होता कुछ नहीं है भाई। आपको भी सवाल करना आता है और अगले को भी करना आता है, बस आपको लगानी है स्मार्ट अप्रोच। अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है कि एक वस्तु पर 10% की छूट देने के बाद भी 10% का लाभ होता है, जब कोई छूट नहीं दी जाती तो लाभ प्रतिशत कितना होगा। तो सिंपली देखिए, जब आप 10% की छूट दे रहे हैं उसके बाद भी आप 10% का लाभ कमा रहे हैं, मतलब कहने का क्या मतलब, आप लाभ कहाँ से कमा रहे हैं, मतलब 10% की छूट 10 से 9, ये आपका हो गया मार्क प्राइस और ये आपका हो गया सेलिंग प्राइस, ओके। और फिर भी आप जो है वो 10% का लाभ कमा रहे हैं, मतलब ये आपका हो गया सीपी और ये आपका हो गया एसपी। कहने का मतलब है कि सीपी आपका बराबर होना चाहिए, तो मैंने यहाँ पर आपका 11 से गुणा कर दिया और यहाँ पर मैंने 9 से गुणा कर दिया, तो आपका मार्क प्राइस कितना निकल के आ गया, मार्क प्राइस 110 निकल के आ गया और कॉस्ट प्राइस कितना निकल के आ गया, 90। अब अगर आप कोई छूट नहीं दी जाती है, जब कोई छूट नहीं दी जाती है तो आप प्रॉफिट कितना है भाई। छूट देने का मतलब क्या होता है, जब आप 100 रुपए की चीज कोई लेके आए, ठीक है, और उसको मार्क प्राइस कर दिया आपने 110, तो आपने कोई छूट नहीं दी है भाई, इसको मार्क प्राइस बनाया है, आपने लेबल लगाया है 110 का, ठीक है। तो आप क्या करेंगे भाई, 90 में जब आप कोई छूट नहीं देते हैं, मतलब आप मार्क प्राइस पे बेच रहे हैं, तो कितना बढ़ाकर बेच रहे हैं, 20 रुपए अधिक पर बेच रहे हैं इंटू हंड्रेड। तो आप कहेंगे दो बटा नौ। आप सभी को बताया कि जब एक बटा नौ होता है तो कितना परसेंट आता है, ग्यारह पॉइंट ग्यारह ग्यारह परसेंट आता है, है ना। अब दो बटा नौ है तो बाईस पॉइंट बाईस बाईस परसेंट आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन कहता है कि ए और बी दोनों अपनी घड़ी को चौवन सौ रुपए प्रति घड़ी की दर से बेचते हैं। ए ने दस प्रतिशत लाभ अर्जित किया, बी ने पच्चीस प्रतिशत की हानि उठाई, तो ए बी की लागत मूल्य का अनुपात क्या हो जाएगा। अब क्वेश्चन की पहली लाइन पढ़िए, कहता है कि ए बी ने अपनी घड़ी को चौवन सौ रुपए प्रति घड़ी की दर से बेचा है, मतलब सेलिंग प्राइस जो है वो भाई दोनों का सेम है, क्वेश्चन बता रहा है। तो पहली घड़ी को उसने 10% लाभ पर बेचा, मतलब 10 से 11 पर बेचा है। दूसरी घड़ी को 25% हानि, मतलब 4 से 3 पर बेचा है। तो ये आपका क्या हो गया, लाभ, मतलब ये आपका सीपी हो गया और ये आपका एसपी हो गया। अब हानि मतलब ये आपका सीपी है और ये आपका एसपी है। भाई एसपी तो बराबर है ही नहीं, करो बराबर भाई। तो इसको आपने 3 से गुणा कर दिया और इसको आपने जो है वो 11 से गुणा कर दिया। अब आपका सीपी कितना बन गया, सीपी आपका 30 बन गया और ये वाला सीपी कितना बन गया, ये आपका सीपी बन गया ग्यारह चक्कू चवालीस। तो पूछा है ए बी की लागत मूल्य का अनुपात, तो ए का अनुपात कितना था 30 और बी का कितना था 44। अगर इसे काटोगे तो 15 अनुपात 22 आपका जो है वो ए अनुपात बी निकल के आ जाएगा। राइट आंसर आपका जो है वो आपका बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि एक वस्तु को तीस, तीस परसेंट और बीस परसेंट की दो क्रमिक छूट के बाद पाँच सौ साठ रुपए में बेचा जाता है, तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या हो जाएगा। अब ऐसा क्वेश्चन मैंने आपको एक बार नहीं दो बार करवा दिया है, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। अगर आपने शुरुआत से आखिरी तक वीडियो देखी है तो आप इसका इस क्वेश्चन का आंसर आसानी से आप दे देंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी देने में, ठीक है, क्योंकि आपको मैंने अच्छे से कॉन्सेप्ट को सिखा दिया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि यदि एक वस्तु को उसके सामान्य विक्रय मूल्य के नौ बटा दसवें भाग पर बेचा जाता है तो उस पर बीस परसेंट का लाभ होगा। वह लाभ प्रतिशत ज्ञात करिए जो इसके सामान्य विक्रय मूल्य पर बेचने पर प्राप्त होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मैंने बोला कि उसका विक्रय मूल्य पहले कितना था, पहले उसका विक्रय मूल्य दस था, लेकिन उसको नौ पर बेचा जा रहा है। मतलब कहने का मतलब ये भी आपका सेलिंग प्राइस है और ये भी आपका क्या है, सेलिंग प्राइस है।
अब उस पर 20 परसेंट का जो है वो लाभ हो रहा है। 20 परसेंट का लाभ कितना हो गया, पाँच से उसका छः, ये इसका सेलिंग प्राइस हो गया और ये इसका हो गया कॉस्ट प्राइस। अब भाई एक ही चीज पर तो उसकी ये क्रियाएं हो रही हैं, मतलब पहले तो उसका ये चीज बढ़ाया घटाया गया और फिर उसी चीज पर 20 परसेंट का लाभ हो रहा है, मतलब भाई सेलिंग प्राइस आपके सामने समान है तो भाई सेलिंग प्राइस को बराबर करो। बराबर करने के लिए हमने इसको नौ दूनी अठारह कर दिया, इसको छः तिया अठारह कर दिया। इतनी बात क्लियर है। तो आपका ये सेलिंग प्राइस जो आपका पहले सेलिंग प्राइस था वो कितना हो जाएगा, वो दस दूनी बीस हो जाएगा, ठीक है। तो पर नया सेलिंग प्राइस, पहला पुराना वाला सेलिंग प्राइस बीस है और नया वाला सेलिंग प्राइस जो है वो अट्ठारह है। उसने बोला है कि यदि इसके सामान्य विक्रय मूल्य के पर बेचने पर, तो आपका कॉस्ट प्राइस कितना है, ये आपका पंद्रह हो जाएगा ना भाई। तो अगर आपका कॉस्ट प्राइस पंद्रह है और सामान्य विक्रय मूल्य कौन सा था, ये वाला था, ये तो बाद वाला था ना भाई, सामान्य विक्रय मूल्य बीस था, मतलब आप जो है जब सामान्य विक्रय मूल्य पर बेचेंगे तो पांच रुपए का जो है वो प्रॉफिट लेंगे, मतलब पांच रेशो का प्रॉफिट लेंगे इंटू हंड्रेड। तो ये कितना निकल के आएगा रेशो में, रेशो में निकल के आएगा एक बटा तीन, और एक बटा तीन कितना रेशो में होता है, तैतीस पॉइंट तैतीस तैतीस होता है। क्लियर है। चलो अब देखिए यहां से अब जो क्वेश्चन आपके स्टार्ट हो रहे हैं ना भाई, ये क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं SSC, CHSL और CGL के 2022 के, ठीक है। अभी हम 23 के करंट क्वेश्चन कर रहे थे, अब हम 22 के ऊपर जा रहे हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कहता है कि एक दुकानदार एक पुस्तक को मुद्रित मूल्य पर 10% की छूट पर बेचने पर 12% का लाभ अर्जित करता है, तो क्रय मूल्य और मुद्रित मूल्य का अनुपात। आप बताइए कि 10% की पहले तो छूट दी जाती है और उसी पर 12% का लाभ, मतलब 12 6 50 3 25, 25 से जो है वो 28 का लाभ लिया जाता है। इतनी बात क्लियर है। तो भाई एक ही चीज पर दोनों चीजें हो रही हैं, इसको पहले तो छूट दी जा रही, फिर भी आप प्रॉफिट ले रहे हो, तो आपका सेलिंग प्राइस बराबर होगा। तो आप इसको 28 से गुणा कर दो और इसको आप 9 से गुणा कर दो, तो 28 दहम 280, ठीक है। ये तो आपका क्या था, ये आपका मार्क प्राइस था, और यहाँ पर आप लाभ ले रहे हैं तो ये सेलिंग प्राइस हो जाए, कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। तो 25 नवा 225। आपसे क्या बोला, क्रय मूल्य और मुद्रित मूल्य, क्रय मूल्य कितना है 225 अनुपात विक्रय मूल्य आपका 280। अब रेशियो अगर निकालेंगे तो आपका पाँच चक्कू बीस और पचम पच्चीस आपका हो जाएगा पचम पच्चीस बचा तीन पाँच छक्का तीस, तो पैंतालीस छप्पन यहाँ पर रेशियो आपका निकल के आएगा, वो बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि एक दुकानदार को अपने वस्तु के अंकित मूल्य पर अट्ठाईस रुपए की कमी करने पर 20% का लाभ अर्जित होता है। यदि वस्तु का क्रय मूल्य 560 रुपए है और इसे अंकित मूल्य पर बेचा जाता है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को एक बार आप दोबारा पढ़ो, क्योंकि इतना जबरदस्त क्वेश्चन है कि ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे नहीं होते हैं, क्योंकि ये थोड़े अच्छे क्वेश्चन माने जाते हैं, क्योंकि ये SSC cgl का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है ये? SSC cgl का क्वेश्चन है और ये है आपका 2022 के अंदर एग्जाम हुआ था उसका है क्वेश्चन।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। उसने बोला है कि 20% का लाभ होता है। 20% का लाभ का मतलब हो गया कि 5 से 6। अगर ये आपका सीपी है तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये एसपी हो जाएगा। और एक्चुअल में आपका क्रय मूल्य कितना दे रखा है, क्रय मूल्य जो एक्चुअल में दे रखा है वो आपका 5 रेशियो बराबर दे रखा है आपका 560। ओके, तो एक रेशियो बराबर कितना हो जाएगा आपका 112 हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने माना कि अगर आपका क्रय मूल्य 560 रुपए दे रखा था तो आप जब इसमें 6 रेशियो का गुणा कर दोगे तो छह दूनी बारह, छह कम छः एक सात, छह कम छः, तो आपका जो सेलिंग प्राइस निकल के आएगा ना मेरे भाई वो छह सौ बहत्तर रुपये निकल के आएगा। इतनी बात क्लियर हो गई। अब इसी छह सौ बहत्तर रुपये ये क्या है, ये तो आपका सेलिंग प्राइस है। ठीक है, अभी आपका अगला सवाल कहता है कि अंकित मूल्य पर बेचा जाता है, मतलब अब आपको अंकित मूल्य निकालना पड़ेगा। अंकित मूल्य निकालने का मतलब है कि आपने अट्ठाईस रुपए की छूट दी थी तभी तो सेलिंग प्राइस बना था, तो इसमें अट्ठाईस रुपए जब आप जोड़ दोगे तो ये क्या बन जाएगा, ये मार्क प्राइस बन जाएगा। आठ दो दस, सात दो नौ एक दस, छः एक सात, ये सात सौ रुपये ना ये मार्क प्राइस बन गया। तो अब आपका जो है कॉस्ट प्राइस 560 है और आपका मार्क प्राइस सात सौ रुपये है, तो उसने बोला है कि अंकित मूल्य पर बेचो, तो भाई बेच दो अंकित मूल्य पर। अंकित मूल्य पर बेचने का मतलब है 560 रुपए की चीज जब आप 700 रुपए की बेचेंगे तो आप कितना प्रॉफिट लेंगे, 140 रुपए का प्रॉफिट लेंगे इंटू हंड्रेड। तो अब अगर आप काटोगे तो ये जीरो से जीरो कर जाएगा, चौदह एक कम चौदह एक कम चौदह, चौदह चौकू छप्पन, एक बटे चार जो है वो पच्चीस परसेंट होता है। तो आपने लाभ कितना कमाया, पच्चीस परसेंट का लाभ कमाया। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जाना था। ऐसे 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 क्वेश्चन जो है वो आपसे नहीं होते हैं कई बार। अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है कि 15% की छूट देने के बाद एक विक्रेता एक मशीन को एक लाख बाईस हजार सात सौ रुपये में बेचना चाहता है, मशीन को किस मूल्य पर अंकित किया जाना चाहिए। तो सिंपली अगर 15% की आप छूट दे रहे हैं मतलब आप 85% पर बेच रहे हैं, इतनी बात आपको क्लियर है। और 85% पर बेच रहे हैं तो कितने पर बेच रहे हैं, एक लाख बाईस हजार सात सौ रुपये पर बेच रहे हैं। अगर आप 17 से काटेंगे तो 17 से काटेंगे तो 5% आ जाएगा, तो 17 सत्ते आपका हो गया 119 बचा 3 है ना, तो 17 दूनी 34 हो गया, बचा आपका फिर आपका 3 बचा, ठीक है, तो आपका 17 एक कम 17, फिर 130 बटा 17 सत्ते 119, यहीं तक रखो, पॉइंटों में मत जाओ। अब देखिए ये 5% है, अगर मैं 20% से गुणा कर दूं तो ये 100% बन जाएगा, बिल्कुल 100% बन जाएगा। 100% गुणा करने बनाने के लिए इसको 20 से गुणा कर दूं तो ये आपका निकल के आ जाएगा, एक तो 0 निकल के आएगा, दूसरा 14, ठीक, कैरी आया एक, दो एक कम दो एक तीन, फिर दो दूनी चार और फिर दो सौ चौदह, तो एक सौ चवालीस तीन सौ चालीस करीब करीब किसके आ रहा है, इसके आ रहा है, नहीं आएगा इसके, 48 नहीं भाई, 36 नहीं भाई, राइट आंसर जो हो जाएगा बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को करना था। अगला क्वेश्चन देखिए भाई, अगला क्वेश्चन देखिए, कहता है कि एक विक्रेता अपने माल को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन एक किलोग्राम के लिए वह 900 किलोग्राम भार का उपयोग करता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करिए। एक एक व्यक्ति है, तौलना चाहिए उसको 1000 ग्राम, लेकिन भाई वो तौल रहा है 900 ग्राम। कहने का मतलब भाई वो दे तो एक्चुअल में 900 ग्राम रहा है, लेकिन बता कितने रहा है, बता रहा है भाई वो 1000 ग्राम। तो कहने का मतलब है कि भाई वो प्रॉफिट ले रहा है, मतलब 9 से 10 रेशियो। ओके, तो 9 पर अगर वो एक का प्रॉफिट ले रहा है तो कितना हो गया, ग्यारह पॉइंट ग्यारह ग्यारह। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर 20%, 40% और 75% की क्रमिक छूट के एकल समतुल्य छूट कितनी होगी? तो भाई छूट दे लो, 20% का मतलब होता है एक बटे चार, चालीस परसेंट का मतलब होता है दो बटे पाँच, सॉरी गलत बता रहा हूँ भाई <laughs> बीस परसेंट का मतलब होता है एक बटे पाँच, चालीस परसेंट का मतलब होता है दो बटे पाँच और पचहत्तर परसेंट का मतलब होता है तीन बटे चार, है ना, पच्चीस तीन पचहत्तर। तो आप पाँच से चार की छूट दे रहे हैं, ठीक है, और पाँच से फिर आप दो पर जा रहे हैं, क्योंकि आप सॉरी पाँच से आप तीन पर जा रहे हैं, क्योंकि आप छूट कितने की दे रहे हैं, आप छूट दे रहे हैं चालीस परसेंट की, तो पाँच से तीन पर चले गए और फिर आप कितने पर जा रहे हैं, चार से एक पर। तो आप देखो इसमें कुछ कटने वाला है, बिल्कुल कटने वाला, चार से चार कटने वाला, पचम पच्चीस और तीन एकम तीन। तो आप पच्चीस से कितने की छूट दे रहे हो, पच्चीस से छूट दे रहे हो आप बाईस की, और इंटू हंड्रेड, बाईस एकम बाईस हो जाएगा और बाईस चकू सौ, सॉरी पच्चीस चकू सौ, तो बाईस चकू अट्ठासी इसका जो है वो बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा, है ना। राइट आंसर आपका जो हो जाएगा वो सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन कहता है कि एक दुकानदार सत्ताईस सौ रुपए के मूल्य के उत्पादन बेचना चाहता है, लेकिन उसके पास दो विकल्प थे, क्रमशः दस परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो क्रमिक छूट देना या फिर पच्चीस परसेंट की एकल छूट देना, तो दोनों विकल्प में जो है वो अंतर कितना हो जाएगा। तो आप डायरेक्टली इसका सक्सेसिव निकालो, देखो भाई छूट वाला, तो माइनस माइनस आपके प्लस हो जाएंगे, तो ये आपका कितना हो जाएगा, पंद्रह दस पच्चीस हो जाएगा, है ना। और ये तो माइनस का, यहाँ पर प्लस पच्चीस और पंद्रह धाम एक सौ पचास, वन पॉइंट फाइव, है ना। और ये कितना निकल रहा है, ये आपका पच्चीस परसेंट है, तो डिफरेंस कितना आ रहा है भाई, डिफरेंस तो वन पॉइंट फाइव का ही आ रहा है ना। तो भाई सत्ताईस सौ का आप निकाल लो वन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो अब यहां से आप क्या करो, जीरो से जीरो काट दो, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच होता है, कैरी आया आपका दस, और पंद्रह दूनी तीस, दस चालीस, और एक दशमलव तो लगा हुआ था, लगा दो भाई, चालीस पॉइंट पाँच आपका जो है वो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए कि हर्ष ने अड़तालीस सौ रुपये में, सॉरी अड़तालीस हज़ार रुपये में एक स्कूटर खरीदा, उसने इसे पंद्रह परसेंट की हानि पर बेच दिया। उस पैसे से उसने एक स्कूटर खरीदा और उसे बाईस पॉइंट पाँच परसेंट लाभ पर बेच दिया, तो उसका कुल लाभ हानि क्या हो जाएगा? मतलब कहने का मतलब इसका यूज़ यहाँ पर है ही नहीं। क्यों नहीं है आपको पता चल जाएगा कि आप जब पंद्रह परसेंट की छूट देंगे, मतलब कहने का मतलब है बीस से आप सत्रह पर बेच रहे हैं, है ना। ये आपका मार्क प्राइस हो गया और ये आपका क्या हो गया, ये आपका सेलिंग प्राइस हो गया। इतनी बात क्लियर है। फिर आप क्या कर रहे हैं, बाईस पॉइंट पाँच का पर लाभ बेच रहे हैं। बाईस पॉइंट पाँच पता कितना होता है, नौ बटे चालीस होता है। मतलब कहने का मतलब है आप चालीस से कितने पर बेच रहे हैं, आप उनचास पर बेच रहे हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। तो अब इसे भाई ये आपका क्या है, सीपी है, और ये आपका क्या है, एसपी है। तो जब आप सक्सेसिव लगा देंगे तो यहाँ पर आपका क्या निकल के आ जाएगा, आपका निकल के आ जाएगा लाभ और हानि। इतनी बात क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी बात है कि इस क्वेश्चन को करने के लिए आपको बराबर क्या ना करना पड़ेगा, बराबर क्या सेलिंग प्राइस करना पड़ेगा? हाँ बिल्कुल करना पड़ेगा भाई, यस करना पड़ेगा। क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि बीस परसेंट हानि उनचास। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है कि एक खिलौने के अंकित मूल्य अड़तालीस सौ पचहत्तर था, क्लियरेंस सेल के दौरान इस पर अट्ठाईस परसेंट और तीस परसेंट की दो क्रमागत छूट दी गई है, खिलौने का विक्रय मूल्य क्या था? तो सिंपली अगर मैं बात करूं, आप अड़तालीस सौ पचहत्तर रुपए की कोई चीज है उस पर दो छूट देते हैं, अट्ठाईस परसेंट का मतलब हो गया आपका चौदह पचास सात पच्चीस, मतलब आपका अठारह पच्चीस पर आप बेचोगे, है ना, और इंटू तीस परसेंट की छूट मतलब तीन बटे दस मतलब सात बटे दस। इतनी बात क्लियर है। अब इसे काट लो भाई, आप अगर काटोगे पच्चीस एकम पच्चीस तो पच्चीस एकम पच्चीस हो जाएगा, बचेगा तेईस, आपका बन जाएगा दो सौ, दो सौ सैंतीस, पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस हो जाएगा, है ना, दो सौ पच्चीस तो आपका सात पाँच बारह और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, ठीक है। आप पाँच से काट लो, पाँच दूनी दस, सॉरी।
पाँच दूनी दस और इसको काट लो पाँच तीन पंद्रह, पाँच नवा पैंतालीस, इसको काट लो दो एकम दो, दो नवा अठारह, तो ये आपका जो निकल के आएगा उनतालीस इंटू नौ सौ तिरसठ, ठीक है, ये निकल के आएगा। अब आप कहेंगे सर मुझे कैलकुलेशन नहीं करनी आती, मैं कह रहा हूँ कैलकुलेशन मत करो। नौ तीन बारह, इनके यूनिट डिजिट को दो, नौ तीन बारह और बारह को जोड़ोगे तो तीन आएगा, ठीक है, और इंटू छः तीन नौ और इसको गुणा करो नौ त्रिक सत्ताईस और इसका यूनिट डिजिट जोड़ो सात दो नौ, तो नौ यूनिट डिजिट आना चाहिए। तो यहाँ पर देखो ये तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि भाई यहाँ पर जीरो तो कहीं पर बन ही नहीं रहा है। अब इन दोनों में से जोड़ लो भाई, आपका सात दो नौ पाँच चार नौ यही आंसर होगा। ये देख लो सात दो नौ छः चार दस, ये नहीं होगा, तो राइट आंसर आपका ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो इस तरीके से भी आप स्मार्ट अप्रोच लगाएंगे तभी क्वेश्चन आपके सॉल्व होंगे। अगला क्वेश्चन देखिए मेरे भाई क्या कहता है कि 25% और 10% की क्रमिक छूट के बाद एक कमीज 480 में बेची गई, कमीज का मूल मूल्य क्या था? तो यहाँ पर सिंपली यहाँ पर भी आपको वही मार्क प्राइस निकालना है। मार्क प्राइस पे जब आपको छूट दी जाती है कितनी, 25%, तो आप तीन, तीन पर बेचते हैं, चार की चीज़ तीन पे बेचते हैं, और 10% की छूट दी जाती है तो 10 की चीज़ आप नौ पर बेचते हैं। और ये ओवरऑल कितना पर बेच रहे हैं आप छूट देने के बाद एक सौ आठ, चार सौ अस्सी रुपये पे। तो मार्क प्राइस निकालना है, सिंपली आप काट लो भाई, तीन एक कम तीन तो ये सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, है ना। अब नौ से काट लो, नौ से काटेंगे तो आपका नौ एक कम नौ हो जाएगा, नौ सात सोलह, नौ सात तिरसठ, फिर तीन ब-, सात बचेगा नौ सात तिरसठ। अब इसके साथ आप दस चक्कू चालीस का गुणा कर दो, तो आप करेंगे यहाँ पर चार सत्ते अट्ठाईस, ठीक है, चार सत्ते अट्ठाईस और चार सत्ते अट्ठाईस दो तीस, कैरी है तीन, चार एकम चार, तीन सात, और दशमलव से ये जीरो कट गया था, है ना। तो आपका जो है सात सौ आठ नियर भी आ जाएगा, जो कि आपका डी ऑप्शन के अंदर दिखाई दे रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए मेरे भाई कहता है कि एक मोबाइल फ़ोन का अंकित मूल्य छत्तीस सौ रुपये है, एक दुकानदार अंकित मूल्य पर ग्यारह परसेंट की छूट देता है और इसके अलावा अगर कोई ग्राहक इसे क्रेडिट कार्ड से खरीदता है तो अंतिम छूट बढ़ाकर पंद्रह परसेंट कर दी जाती है। तो पूजा इसे क्रेडिट कार्ड से खरीदी है तो कितना भुगतान करेगी? तो भाई इस पर ही तो खरीदेगी, अगर वो भुगतान करेगी तो ये वाले से भुगतान करेगा क्योंकि क्रेडिट कार्ड पे खरीद रही है। तो भाई छत्तीस सौ का अगर वो पंद्रह परसेंट की छूट लेगी तो पचासी पर बेचेगी, है ना। तो पचासी पर अगर बेचेगी तो दो जीरो से दो जीरो चले जाएंगे। इतनी बात क्लियर है। तो आप यहाँ पर देख लो छः तीन नौ यूनिट डिजिट निकालो, छः तीन नौ इंटू आठ पाँच तेरह का मतलब चार, नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस यूनिट डिजिट आया तो यूनिट डिजिट छः तीन नौ आ गया। नौ किस में आ रहा है? इसमें नहीं आ रहा है नौ, तीन दो पाँच इसमें नहीं आ रहा है।
छः तीन नौ इसमें आ रहा है, आठ दूनी सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, इसमें तो दस आ रहा है, तो राइट आंसर आपका जो है ये वाला हो जाएगा। तो यूनिट डिजिट से भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश किया करो, कैलकुलेशन में आपको दिक्कत होगी। छः तीन नौ यूनिट डिजिट हमने यहाँ पर बनाया, दोबारा बता देता हूँ, यहाँ पर हमने छः तीन नौ यूनिट डिजिट बनाया, आठ पाँच तेरह, तेरह का जो है वो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस गुणा करेंगे और छत्तीस का जब जोड़ेंगे तो छः तीन नौ आ जाएगा यूनिट डिजिट। ठीक है, तो ये तरीका था यूनिट डिजिट से क्वेश्चन को सॉल्व करने का। अगला क्वेश्चन मेरे भाई आपकी स्क्रीन पर है और ये क्वेश्चन कहता है कि एक मोबाइल पर उसके क्रय मूल्य से 25% अधिक अंकित है, 10% का लाभ अर्जित करने के लिए इसे कितने परसेंट की छूट पर बेचा जाना चाहिए। तो सिंपली अगर आप जो है वो मार्क प्राइस जो सेट कर रहे हैं चार से पाँच सेट कर रहे हैं, कितना सेट कर रहे हैं आप, चार से पाँच सेट कर रहे हैं। ये आपका हो गया आपका सीपी और ये आपका हो गया एमपी। और अब लाभ जो है वो आप दस परसेंट का ले रहे हैं, दस से ग्यारह, तो ये आपका सीपी हो गया और ये आपका क्या हो गया, एसपी हो गया। अब आपका सीपी सामान दिख रहा है तो सीपी को बराबर करना पड़ेगा। सीपी को बराबर करने के लिए इधर आप जो है वो पाँच से गुणा करेंगे और इधर आप दो से गुणा करेंगे, तो आपका मार्क प्राइस कितना बन जाएगा, मार्क प्राइस आपका बन जाएगा पच्चीस और सेलिंग प्राइस कितना बन जाएगा, बाईस बन जाएगा। अब आप छूट कितनी देंगे, मार्क प्राइस पर ही तो छूट देते हैं। अगर मार्क प्राइस आपका पच्चीस दे रखा है और आप सेलिंग सेल कर रहे हैं बाईस में, तो आप कितने की, तीन की छूट दे रहे हैं इंटू हंड्रेड, तो पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चकू सौ, चार तीन बारह की जो है वो बारह परसेंट की आप क्या कर रहे हैं भाई, छूट दे रहे हैं। राइट आंसर जो है वो सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए भाई क्या कहता है कि एक दुकानदार सामान्यतः एक निश्चित लेन देन में बीस परसेंट का लाभ अर्जित करता है। तौल मशीन में हुई खराबी के कारण वह एक किलोग्राम के स्थान पर नौ सौ ग्राम वजन करता है। यदि वह सामान्यतः मूल्य से दस परसेंट कम मूल्य लेता तो उसका वास्तविक लाभ या हानि प्रतिशत क्या होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का टाइप का बिल्कुल दो से तीन चार क्वेश्चन पहले मैंने करवा दिए हैं, तो इस क्वेश्चन को आप लोग मुझे होमवर्क में करवाएंगे, होमवर्क में मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर। और आज हम इस क्लास को यहीं यहीं पर समाप्त करते हैं। चार क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, चार क्वेश्चन मुझे कमेंट बॉक्स में आप लोग पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम के ऊपर, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगी, तो आप लोग वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। मैं आज की क्लास के अंदर सिर्फ चार क्वेश्चन जो है वो छोड़ रहा हूँ, इसको जो है अगली क्लास के अंदर हम कवर कर लेंगे। तो हमने यहाँ पर आज टोटल कितने क्वेश्चन कंप्लीट करे हैं, टोटल हमने थर्टी वन क्वेश्चन कंप्लीट करे हैं, क्योंकि मैंने क्वेश्चन जो रखे थे वो थर्टी फाइव रखे थे इस क्लास के लिए। तो चार क्वेश्चन मैं आज के लिए छोड़ रहा हूँ, अगली क्लास के अंदर कवर कर लेंगे। तो इस क्लास को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं और अगले क्लास के अंदर बचे हुए क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे। आशा करता हूं कि हर एक क्वेश्चन आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, हर एक कॉन्सेप्ट आपको समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई कॉन्सेप्ट आपको क्लियर नहीं हुआ है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ताकि मैं उस क्वेश्चन को अगली क्लास में भी कवर कर लूं और आपको अच्छी तरीके से समझा दूं। तो आज के लिए क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।